Class 10th के लिए सबसे बेहतरीन Timetable मैं आपको नेक्स्ट स्लाइड में दिखाने वाला हूं। ये एक ऐसा Timetable है जिसको सालों की एक्सटेंसिव रिसर्च के बाद बनाया गया है, बहुत सारे टॉपरों से बातचीत करने के बाद बनाया गया है, जिसको फॉलो करने से आप अपनी Class 10th में एटलीस्ट 95% से ऊपर स्कोर तो करोगे ही करोगे। भैया यार दिखा दो यार प्लीज, ये Timetable बता दो, इसको देख के मेरे को 95% ऊपर लेके आने हैं। तो डरोगे तो नहीं ना? दिखाता हूं आपको Class 10th का the best time table in 3 2 1। तो Class 10th के लिए सबसे बेहतरीन Timetable है ये कि भैया मैं ना 4 बजे उठूंगा, आधे घंटे के लिए एक्सरसाइज करूंगा, फिर मैं 4:30 बजे 1 घंटे के लिए नोट्स पढ़ूंगा, फिर 6:30 बजे आधे घंटे में फ्रेश होऊंगा, फिर मैं रेडी हो जाऊंगा स्कूल के लिए, फिर 6 से 1 बजे तक मेरा पहला स्टडी सेशन है जो मैं स्कूल में करूंगा, फिर 6:30 बजे स्कूल टाइमिंग है, फिर 12:50 पे घर से आता हूं, फिर उसके बाद थोड़ा आफ्टरनून का ब्रेक है। एक और बच्चे ने बनाया, वेकअप होगा 9 बजे, वॉशरूम होगा 9 से 9:30, ब्रेकफास्ट होगा 9:30 से 10, टीवी होगा 10 से 11, अ, फिर उसके बाद जो भी इसने लिखा है, फिर इसके बाद क्या लिखा है, फाइटिंग टाइम जो है वो होगा 11:30 से 2:30 बजे तक। एक और बच्चे ने लिखा है 7 बजे उठूंगा, फ्रेश होऊंगा, 7:30 बजे न्यूज़पेपर पढ़ूंगा, 8:30 बजे ब्रेकफास्ट करूंगा, 12 से लेके 1 बजे तक करंट अफेयर पढ़ूंगा, 1 बजे से 2 बजे तक लंच टाइम। ये ऐसे Timetable हैं जो हम में से मैक्सिमम बच्चों ने, मैं तो ये कहूंगा हम में से हर एक बच्चे ने बनाया है और फॉलो किसी का नहीं हुआ। तो इसलिए ये जो Timetable मैंने आपको दिखाया है ना, जिसको दुनिया वाले द बेस्ट Timetable बनाते हैं, ये सबसे रद्दी Timetable है जो किसी से फॉलो नहीं होता है। तो क्या है Class 10th के लिए द बेस्ट Timetable, क्या है Class 10th में 95% स्कोर करने के लिए बेस्ट स्ट्रेटेजी, वो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। शुरुआत करते हैं। टेंथ मतलब hello everyone, this is Shobhit Nirwan. आज की इस वीडियो में हम बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में बात करने हैं जिसका नाम है Timetable. हर एक बच्चा सोचता है कि भैया ऐसा क्या Timetable होना चाहिए मेरे पूरे दिन का जिसको मैं फॉलो करूं और मेरा हर एक सिलेबस कवर हो जाए, हर एक होमवर्क कवर हो जाए, मेरा कोई बैकलॉग ना बचे और मैं इस क्लास में एटलीस्ट 95% जो मैंने सपना ले रखा है ना कि इस साल मैं 95% स्कोर करूंगा या इस साल मैं 95% स्कोर करूंगी, वो सपना मैं फॉलो कर पाऊं, वो सपना मैं पूरा कर पाऊं। तो क्या उसके लिए बेस्ट Timetable होना चाहिए वो बता दो। तो मैं कभी भी आपको ये नहीं बोलूंगा कि इस तरह का Timetable बनाओ कि भाई 9 बजे उठूंगी, 7:30 बजे ये करूंगा, 8 बजे ये करूंगा, ये किसी से फॉलो नहीं होता। क्या Timetable फॉलो होता है वो आज मैं आपको बताने वाला हूं।
तीन स्टेप्स बताऊंगा, जिन तीन स्टेप्स से तुम अपने लिए द बेस्ट टाइम टेबल बना सकते हो। Three steps to make the best time table, वो मैं इस वाली वीडियो में डिस्कस कर रहा हूं। ध्यान से सुनते रहना, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। इन तीन स्टेप्स को फॉलो करो और अपनी Class 10th में या किसी भी क्लास में हो उसमें अच्छे मार्क्स स्कोर करो। बहुत आसान तीन स्टेप्स हैं। नंबर वन, नंबर वन होता है जिसे हम कहते हैं मॉर्निंग वर्सेस नाइट। आइडेंटिफाई करो, आइडेंटिफाई करो क्या आप एक मॉर्निंग पर्सन हो या आप एक नाइट पर्सन हो। भैया मैंने तो सुना है टीचर्स कहते हैं रात को नहीं पढ़ना चाहिए, रात को पढ़ने से ना मार्क्स कम आते हैं। ऐसा कुछ नहीं है। मैं आपको बिल्कुल फ्रैंकली बता रहा हूं, मेरे ऐसे ऐसे दोस्त थे जो रात भर पढ़ते थे, सुबह दिन में आके सोते थे, तब भी वो बच्चे टॉप के बैचेस में थे। कुछ बच्चे जो इस समय आई I T Y I T में हैं। तो ऐसा कुछ नहीं है, ये सिर्फ एक मिथ है कि रात को पढ़ने वाले बच्चे बेकार होते हैं और दिन में पढ़ने वाले बच्चे अच्छे होते हैं। ऐसा कुछ नहीं होता। अगर आप ऐसे हो जो दिन में उठ के आराम से पढ़ सकते हो, बहुत बढ़िया। अगर आप ऐसे हो कि भैया मेरे से ना सुबह सुबह जल्दी नहीं उठा जाता, तो कोई बात नहीं, रात में लेट नाइट तक पढ़ो। बस ध्यान ये रखना रात की लेट नाइट ज्यादा लेट नाइट ना हो जाए। ऐसा ना हो कि हम रात को चार चार पांच पांच बजे तक पढ़े जा रहे हैं, फिर हमारा दिन ही पूरा खराब हो रहा है। ऐसा मत करना, क्योंकि रात को चार चार पांच पांच बजे तक पढ़ाई नहीं होती है, डिस्ट्रैक्शन नहीं होती है। हम सोचते हैं चलो कुछ खा लेता हूँ, चलो यार मैगी बना लेता हूँ, चलो ये कर लेता हूँ, चलो थोड़ी सी वेब सीरीज लगा लेता हूँ कि मैगी तो बनाई है, साथ में वेब सीरीज देखता हूँ, तो वो कब चार के पांच बज जाएंगे, कब पांच के छह बज जाएंगे, पता ही नहीं चलेगा। तो इसलिए कोशिश करो, अगर आप एक नाइट पर्सन हो तो मैक्स टू मैक्स एक दो बजे तक सो जाओ रात के, और सुबह अपने आठ नौ बजे तक उठ जाओ। और अगर आप एक मॉर्निंग पर्सन हो तो रात को दस बजे तक सो जाओ और सुबह सुबह पांच बजे तक उठ जाओ। तो मॉर्निंग पर्सन के लिए सबसे बेस्ट है रात को दस बजे सो जाओ, दस बजे के बाद उठना नहीं है। दस बजे सो गए, सुबह पांच बजे उठ गए। और नाइट पर्सन के लिए रात को दो बजे तक सो जाओ और सुबह सुबह अपने आठ नौ बजे तक उठ जाओ। ये होता है, आपको आइडेंटिफाई करना है कब आपका दिमाग बेस्ट चलता है। कुछ बच्चों का सुबह उठ के जल्दी चलता है, कुछ बच्चों का रात को जल्दी चलता है, रात को अच्छा दिमाग चलता है। जो भी चलता है कोई दिक्कत नहीं है, उसको आप फॉलो कर सकते हो। बस मेन बात है आपको आइडेंटिफाई करना है। ये है step number one. Step number two है प्रोडक्टिव और अनप्रोडक्टिव टाइम। दिन में क्या होता है ना, कुछ ऐसा टाइम होता है जैसे कि मान लो लंच के बाद वाला टाइम होता है, तो उसमें क्या होता है, हमने अभी खाना खाया है, हमारे पेट में एक किलो चावल भरे हैं, तो हमें ये लगता है कि यार थोड़ी थोड़ी नींद आ रही है। तो जो नींद वाला टाइम होता है ना दोपहर का, इसे कहते हैं अनप्रोडक्टिव टाइम। तो आपको ये आइडेंटिफाई करना है आपके लिए क्या अनप्रोडक्टिव है और क्या प्रोडक्टिव है। तो ये जो आपका प्रोडक्टिव टाइम निकल के आ रहा है ना, जैसे कुछ बच्चों का होता है कि सुबह सुबह उठते ही वो सबसे ज्यादा प्रोडक्टिव होते हैं, सबसे ज्यादा काम करने का उनको मन करता है। तो आपको आइडेंटिफाई करना है, दो टाइप के आपके टाइम होंगे। एक टाइप का, शिट गिर ही गया, <laughs> देखो देखो मैं आपको बताता हूं। तो दो टाइप के आपके टाइम होंगे। पहला होगा आपका प्रोडक्टिव टाइम, तो आपको प्रोडक्टिव टाइम अपना आइडेंटिफाई करना है। प्रोडक्टिव कुछ बच्चों के लिए मॉर्निंग हो सकता है, कुछ बच्चों के लिए लेट नाइट जब सब लोग सो जाते हैं घर में, तो वो भी प्रोडक्टिव टाइम हो सकता है।
तो अलग अलग प्रोडक्टिव टाइम होते हैं बच्चों के, और आपको आइडेंटिफाई करना है क्या आपका अनप्रोडक्टिव टाइम है, क्या आपका अनप्रोडक्टिव टाइम है। तो कुछ बच्चों के लिए अनप्रोडक्टिव होता है आफ्टर लंच, जो लंच के बाद वाला टाइम होता है उसमें बच्चों को नींद आ रही होती है, है ना। कुछ बच्चों के लिए होता है कि सुबह सुबह उठते ही नहीं हो पाता, अर्ली मॉर्निंग कुछ बच्चों से काम नहीं हो पाता है। तो आपको ये आइडेंटिफाई करना है आपका कौन सा प्रोडक्टिव टाइम है और कौन सा अनप्रोडक्टिव टाइम है। तो स्टेप नंबर वन जो मैंने आपको बताया वो है क्या आप अर्ली पर्स, अर्ली मॉर्निंग पर्सन हो या फिर लेट नाइट पर्सन हो। दूसरा स्टेप है आपको आइडेंटिफाई करना है आपका कौन सा प्रोडक्टिव टाइम है और कौन सा अनप्रोडक्टिव टाइम है। लास्ट स्टेप जो है ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको क्या करना है, आपको इस प्रोडक्टिव टाइम में सबसे मुश्किल टास्क करना है और अनप्रोडक्टिव टाइम में सबसे आसान और लल्लू काम करने हैं। भैया क्या बोला आपने, देखो ध्यान से, टास्क को ध्यान से करो। तो टाइम टेबल मत बनाओ, टाइम टेबल की जगह क्या करो, टास्क लिस्ट बनाओ। टाइम टेबल की क्या करो, टाइम टेबल की जगह टास्क लिस्ट बनाओ कि आज मेरे को क्या क्या करना है। मान लो, मान लो मेरे को 20 क्वेश्चंस करने हैं, 20 क्वेश्चन करने हैं मैथ्स के सॉल्व, ठीक है, मैथ्स के क्वेश्चन दिमाग लगा के सॉल्व करने हैं, है ना। दूसरा मान लो मेरे को एक प्रोजेक्ट फाइल बनानी है, एक प्रोजेक्ट फाइल बनानी है। तीसरा मान लो मेरे को 20 रिएक्शंस याद करनी है, 20 रिएक्शंस याद करनी है। तो मान लो मेरे पास ये तीन टास्क हैं पूरे दिन के। तो क्या लिखा है, instead of time table, time table मत बनाओ, make task list and divide them into productive and unproductive time. अब इनको डिवाइड करो प्रोडक्टिव और अनप्रोडक्टिव टाइम में। तो मेरी जान आपको टाइम टेबल नहीं बनाना है, आपको टास्क लिस्ट बनानी है और इसको डिवाइड करना है अनप्रोडक्टिव और प्रोडक्टिव टाइम में। तो देखो जैसे 20 क्वेश्चंस है मैथ्स के, ये ऐसी चीज है जिसमें दिमाग लगेगा। ये ऐसा नहीं है कि आप रात को जब नींद आ रही है उस समय कर सकते हो, उस समय नहीं हो पाएंगे। तो ये प्रोडक्टिव टाइम में आपको करना है, ये प्रोडक्टिव टाइम में आपको करना है। प्रोजेक्ट फाइल, प्रोजेक्ट फाइल क्या होती है, प्रोजेक्ट फाइल में क्या है, दूसरे से देख के छापना है। तो जब नींद आ रही है तब क्या करो, ईयरफोन लगा के प्रोजेक्ट फाइल जल्दी जल्दी कंप्लीट कर लो। तो ये अनप्रोडक्टिव टाइम में कर सकते हो। इनको ना कभी भी मिक्स मत करना। ऐसा मत करना कि प्रोजेक्ट फाइल तो सुबह सुबह उठ के कर रहा हूं, ऐसे टाइम पे कर रहा हूं जब मेरा दिमाग सबसे ज्यादा चलता है, उस समय ऐसा काम कर रहा हूं जिसमें दिमाग ही नहीं लग रहा। तो जिसमें दिमाग नहीं लग रहा उसको अनप्रोडक्टिव टाइम में करेंगे, और जिसमें दिमाग लगाना है उसको प्रोडक्टिव टाइम में करेंगे। रिएक्शंस को याद करना है प्रोडक्टिव टाइम में करेंगे, ठीक है। मान लो एक और टास्क लिस्ट है आपका, है ना, मान लो आपकी टास्क लिस्ट में एक और है कि आपको रूम की सफाई करनी है, ये भी तो टास्क हो सकता है। तो रूम की सफाई ऐसा तो नहीं है कि इसमें आपका बहुत दिमाग लग रहा है कि भाई सुबह सुबह उठूंगा, माइंड फ्रेश होगा और तब रूम की सफाई करूंगा, ऐसा तो नहीं है। तो इसको आप उस टाइम में कर सकते हो जब आप अनप्रोडक्टिव हो। मान लो खाना खाया, खाना खाने के बाद बहुत नींद सी आ रही है, तो उस समय क्या करो, उस समय इस अनप्रोडक्टिव टास्क को कर लो।
उस समय पढ़ाई मत करो, क्योंकि उस समय पढ़ाई का कुछ फायदा नहीं होगा। तो ये होता है, ये होता है जो मैंने आपको बताया, इसे कहते हैं स्मार्ट वर्क, जो कि मैक्सिमम टॉपर्स कर रहे होते हैं। टॉपर्स कभी भी ऐसे टाइम टेबल नहीं बनाते। मैंने देखा है, बहुत सारे टॉपर से बात कर ली, ऐसे ऐसे बच्चे जो 99%, 98%, 99.8% लाए हैं, उन्होंने किसी ने भी ऐसा कर Time टेबल नहीं बनाया था कि 4 बजे उठूंगा, 5 बजे ये करूंगा, 6 बजे ये करूंगा, ऐसा नहीं बनाया था। उन्होंने क्या करा था, टास्क लिस्ट बनाई थी और टास्क लिस्ट को उन्होंने प्रोडक्टिव और अनप्रोडक्टिव टाइम में बांट के रोज का करते थे। तो रोज सुबह सुबह उठो, टास्क लिस्ट बनाओ, उस टास्क लिस्ट में जो प्रोडक्टिव काम में टाइम में करना है प्रोडक्टिव टाइम में करो, जो अनप्रोडक्टिव टाइम में करना है अनप्रोडक्टिव टाइम में करो। ये होता है सबसे बेस्ट Time टेबल। तो Time टेबल तो बनाना ही नहीं है, क्या बनाना है, टास्क लिस्ट बनाना है, ये हमें ध्यान रखना है। क्या मेरी बात समझ में आई? तो आपके अब जो आगे की चीजें होंगी उसमें कभी भी टाइम मत वेस्ट करना कि मैं Time टेबल बनाते फिरूंगा, नहीं। टास्क लिस्ट बनाऊंगा सुबह सुबह, उसको मैं डिवाइड कर दूंगा प्रोडक्टिव अनप्रोडक्टिव टाइम में और उस तरह से काम को करूंगा। दिन के एंड में मेरा ये गोल होना चाहिए कि इस टास्क लिस्ट को मेरे को कंप्लीट करना है, बस इस गोल के साथ रोज का मैं दिन कवर करूंगा। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? तो ये होता है बेस्ट Time टेबल बनाने का तरीका जो कि टॉपर्स यूज करते हैं। टॉपर्स कुछ भी चीज अलग नहीं करते हैं, वो हर एक चीज को अलग तरीके से करते हैं। वो तरीका मैंने आपको बता दिया। तब तक के लिए भाई पढ़ना है, फोड़ना है, कहर मचा देना है, आग लगा देनी है। मिलते हैं इसी तरह की कोई और वीडियो में। बताओ क्या चीज चाहिए, एक बार कमेंट सेक्शन में बताओ किस चीज पे आपको वीडियो चाहिए, वो वीडियो आपके लिए आ जाएगी। शोभित भैया आपके साथ हैं चौबीस बटे सात। बाय बाय, गुड नाइट, मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय। जाओ अब पढ़ लो, पढ़ लो जल्दी से, प्रोडक्टिव अनप्रोडक्टिव टाइम निकाल के इन तीनों स्टेप्स को फॉलो करो। पहला स्टेप मॉर्निंग वर्सेस नाइट, दूसरा स्टेप प्रोडक्टिव टाइम निकालो और तीसरा स्टेप टास्क लिस्ट को डिवाइड करो। इन तीन स्टेप से अपना बेस्ट Time टेबल बनाओ और जाके पढ़ाई करो। चलो यूट्यूब बंद करो, पढ़ाई कर लो। बाय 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 बाय, चलो पढ़ाई कर लो, बाय।